नमस्कार, आप देख रहे हैं Yugcharan और मैं हूं आपके साथ खुशबू सिंह। आइए नजर डालते हैं rajasthan से जुड़ी कुछ बड़ी खबरों पर। jaipur के sms stadium में आज rajasthan royals और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के बीच मुकाबला होगा। rajasthan की टीम जीत का चौका लगाने के लिए मैदान में उतरेगी।
rajasthan royals टीम के खिलाड़ी स्पेशल पिंक जर्सी पहनकर खेलेंगे। शुक्रवार को rajasthan royals और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के खिलाड़ियों ने jaipur के sawai mansingh stadium में जमकर प्रैक्टिस की। इस दौरान virat kohli ने rajasthan royals के तेज गेंदबाज avesh khan को देख गाना गाया। उन्होंने कहा, ऐसा मौका फिर कहां मिलेगा। विराट rajasthan royals के स्टार बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल को टिप्स देते हुए नजर आए। yuzvendra chahal अपने पुराने साथियों के साथ हंसी मजाक करते हुए माहौल को कूल करते हुए दिखाई दी। शुक्रवार को प्रैक्टिस के दौरान sawai mansingh stadium पहुंचे दोनों टीमों के खिलाड़ियों को देखने के लिए फैंस की भारी मात्रा में भीड़ उमड़ पड़ी। भीड़ को रोकने के लिए पुलिस तक बुलानी पड़ी। पुलिस ने लोगों को स्टेडियम से बाहर किया।
केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह कल बीकानेर आएंगे और महर्षि कपिल के तपोभूमि कोलायत के दौरे पर रहेंगे।
उनके बीकानेर आने से पहले भारतीय जनता पार्टी के नेता कोलायत में होने वाली जनसभा की तैयारियों में पूरी तरह से व्यस्त हो गए हैं। दूसरी तरफ केंद्रीय गृह मंत्री amit shah का बीकानेर दौरा फिलहाल स्थगित हो गया है। इससे पहले amit shah 9 अप्रैल को बीकानेर आने वाले थे, लेकिन 9 अप्रैल को हिंदू नवरात्रा है। उसी दिन शहर में महाआरती और धर्म यात्रा का आयोजन होगा। इस आयोजन में लोग दोपहर से रात तक व्यस्त रहते हैं, इसलिए amit shah अगर आते भी हैं तो लोगों की व्यवस्था के कारण सभा में भीड़ की संभावना कम हो जाती है। हालांकि amit shah का दौरा 9 अप्रैल के लिए तय हो गया था, लेकिन नौ वर्ष को देखते हुए उनका ये दौरा स्थगित करना पड़ा है। दूसरी तरफ राजनाथ सिंह के दौरे को लेकर भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता सक्रिय हो गए हैं। कोलायत के विधायक अंशुमान सिंह भाटी सभा की तैयारियों में पूरी तरह से व्यस्त हैं।
चूरू में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की एंट्री के बाद सूबे की सियासत गर्मा गई है। rajasthan की हॉट सीट बन चुकी चूरू लोकसभा सीट अब बीजेपी की आन बान शान बन गई है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चूरू में शुक्रवार को लोकसभा चुनाव का शंखनाद किया। यहां पीएम देवेंद्र झाझड़िया के लिए समर्थन जुटाने पहुंचे थे। वहीं पीएम की जनसभा के दौरान बीजेपी के दिग्गज नेता राजेंद्र राठौड़ पार्टी से बगावत कर कांग्रेस में गए राहुल कस्वां पर जमकर बरसे। राठौड़ ने कहा कि चूरू लोकसभा चुनाव जवाब देने वाला चुनाव होगा। उन्होंने कहा, कल तक मैं काका था, आज मैं कंस हो गया। कल मैं उनके लिए लक्ष्मण था, आज मैं दुर्योधन हो गया हूँ। भाइयों, सावधान रहना है और हमें वोट देना है। मोदी जी का मैजिक है, डबल इंजन की सरकार है। उन्होंने कहा, हित वचन तूने नहीं माना, मैत्री का मूल्य तूने नहीं पहचाना।
पिछले दो लोकसभा चुनाव में मिल रही करारी हार वाली तस्वीर देखने के बाद कांग्रेस राजधानी जयपुर से जीत का दम भरने की तैयारी कर रही है।
आज विद्याधर नगर मैदान में कांग्रेस के घोषणा पत्र को जारी किया जाएगा, जिसके लिए राहुल गांधी को भी आज इस सभा में जयपुर पहुंचना था, लेकिन आखिरी समय पर राहुल गांधी का जयपुर दौरा रद्द हो गया है। लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए कांग्रेस अपना जन घोषणा पत्र आज राजधानी जयपुर से लॉन्च करने की तैयारी कर रही थी, जहां पर कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, राज्यसभा सांसद सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी वाड्रा सहित कई दिग्गज नेता जयपुर आ रहे हैं। लेकिन इसी बीच राहुल गांधी का जयपुर दौरा रद्द होना चर्चा का विषय बना हुआ है। आखिर राहुल गांधी का ये दौरा किन कारणों के चलते रद्द किया गया है? इससे पहले भारत जोड़ो यात्रा और न्याय यात्रा के दौरान राहुल गांधी ने राजस्थान को चुना था और इस दौरान राजस्थान से होकर राहुल गांधी की यात्राएं भी गुजरी। लेकिन आज कांग्रेस का जन घोषणा पत्र जारी होना था और इसी बीच ऐन वक्त पर राहुल गांधी का दौरा निरस्त हो गया। सूत्रों की माने तो आज शाम राहुल गांधी तेलंगाना दौरे पर रहेंगे, जहां कांग्रेस के समर्थन में शाम सात बजे एक जनसभा रखी गई है।
राजस्थान में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के कारण आज सुबह कई जिलों में भारी बारिश हुई। जैसलमेर, अजमेर, जयपुर, जोधपुर के कई हिस्सों में 14 मिलीमीटर तक बरसात हुई है।
मौसम के इस बदलाव से राजस्थान में रात का तापमान पाँच डिग्री सेल्सियस तक गिर गया है। इससे लोगों को गर्मी से राहत मिली। मौसम केंद्र जयपुर ने आज भी अगले कुछ घंटों के दौरान भरतपुर, कोटा संभाग के छह जिलों में 30 किलोमीटर स्पीड से तेज हवा चलने के साथ बारिश होने का अलर्ट जारी किया है। वहीं कल से प्रदेश में फिर से आसमान साफ होने और गर्मी बढ़ने की संभावना जताई गई है। रिपोर्ट्स के मुताबिक शुक्रवार देर शाम से शनिवार सुबह तक जोधपुर के भोपालगढ़ में 14 एमएम, बीकानेर के लूणकसर में 3 एमएम, अजमेर में 14, किशनगढ़ में 6, सवाई माधोपुर के खंडार में 2, जयपुर के नरैना में 10 एमएम बारिश हुई।
राजस्थान से जुड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें Yugcharan को। तब तक के लिए नमस्कार।